आप लोगों ने अभी तक UP scholarship का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो आज आप सभी के पास लास्ट डे है, मतलब आखिरी मौका आज है और इसके बाद चांसेज बिल्कुल नहीं है कि scholarship की फिर से डेट को बढ़ाया जाए। तो इस वजह से अगर अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आज आप अप्लाई कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और जितने भी स्टूडेंट ओबीसी कैटेगरी से, जनरल कैटेगरी से और माइनॉरिटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, इन सभी की last date 18 जनवरी है और 18 जनवरी तक आप सभी लोग आराम से फॉर्म को अप्लाई कर सकते थे, लेकिन आज आखिरी दिन है और इसके बाद चांसेस बिल्कुल नहीं है कि डेट को बढ़ाया जाए। यहाँ पर आप सभी देख भी सकते हो, ये पूरी की पूरी नोटिस टेलीग्राम पे भी मिल जाएगी या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर दे रखा है 18 जनवरी तक आप सभी का फॉर्म भरा जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट ओबीसी कैटेगरी से, जनरल कैटेगरी से, माइनॉरिटी कैटेगरी से, इन्हीं का सिर्फ 18 जनवरी last date है। इसके बाद जितने भी एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं स्टूडेंट, उनकी भी last date मैं अभी बताने वाला हूँ। अगर आप 18 जनवरी तक फॉर्म को अप्लाई कर देते हो तो यहाँ पर 21 जनवरी तक आप लोग फाइनल प्रिंट भी निकाल सकते हो या फिर फाइनल प्रिंट में अगर आप लोग कुछ करेक्शन करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। उसके बाद 22 तारीख तक यहाँ पर दे रखा है कि आप लोगों को कॉलेज जा करके जो फाइनल प्रिंट निकलेगा उसे आप सभी को कॉलेज में सबमिट करना होगा। तो 22 जनवरी तक अगर आप लोग कॉलेज में सबमिट कर दोगे तो अच्छा रहेगा, इसके बाद सबमिट नहीं होगा, ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। तो जितने भी स्टूडेंट हैं अगर अभी तक अप्लाई नहीं किए हैं तो वो सभी 18 जनवरी last date है, कर सकते हैं और 22 जनवरी तक फाइनल प्रिंट भी कॉलेज में सबमिट कर सकते हैं अगर आपका कुछ भी गलत हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर ये भी दे रखा है क्योंकि कॉलेज वाले जितने भी हैं उन सभी को फॉरवर्ड भी करना होगा। यहाँ पर शिक्षा संस्थान द्वारा आवेदन पत्र को ऑनलाइन सत्यापित एवं अग्रसारित करना, तो कॉलेज जितने होंगे उन सभी को भी भेजना होगा डेटा। इस वजह से आप सभी को 22 तारीख तक हर हाल में फॉर्म को सबमिट कर देना है। और अगर कुछ भी गलत हो जाता है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ आप देख सकते हो 12 से 15 फरवरी के बीच में आप सभी को करेक्शन करने का मौका मिलेगा, उस बीच में आप सभी करेक्शन कर पाओगे। अब आपको पता कैसे चलेगा कि ये चीज़ें गलत हैं, तो अभी स्टेटस आपका शो होने लगेगा, तो उस स्टेटस में लिख कर आ जाएगा कि ये चीज़ें आपने गलत डाल रखी हैं, इन चीज़ों को आपको सही करना होगा। तो उन चीज़ों को आपको ऑनलाइन जा करके सही करना होगा, उसमें कोई इश्यू नहीं आता है, सभी का हो जाता है। अब बात कर लेते हैं एससी कैटेगरी से। जितने भी स्टूडेंट एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनकी last date क्या रहने वाली है, तो उनकी जो last date रहने वाली है मैं आपको बता दूं 31 मार्च रहने वाली है। तो जितने भी एससी कैटेगरी से, एसटी कैटेगरी से बच्चे बिलोंग करते हैं वो 31 मार्च तक कभी भी UP scholarship का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, उसमें कोई उन्हें प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अभी बहुत सारा टाइम है, आराम से भी करेंगे तो उनका UP scholarship का फॉर्म अप्लाई हो जाएगा, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जितने भी स्टूडेंट हैं एससी कैटेगरी से, अगर उन्होंने 31 मार्च से पहले स्कॉलर इकतीस जनवरी सॉरी इकतीस दिसंबर तक अगर आपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया था, अगर आपने 31 दिसंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर दिया था तो आप सभी का भी करेक्शन जो है वो 12 फरवरी से 15 फरवरी के बीच में होगा। उसके बाद अगर आपने फॉर्म को अप्लाई किया है तो आपका करेक्शन काफ़ी लेट होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो द्वितीय चरण जो कि चल रहा है 1 जनवरी से 31 मार्च तक चलेगा, ठीक है। तो 31 मार्च तक एससी और एसटी कैटेगरी के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए पोर्टल ओपन रहेगा, आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अगर एससी और एसटी कैटेगरी स्टूडेंट 31 दिसंबर के बाद फॉर्म अप्लाई करते हैं, मतलब 1 जनवरी से कभी भी 31 मार्च के बीच में फॉर्म अप्लाई करते हैं और कुछ भी गलत हो जाता है उनका, तो यहाँ पर दिया गया है साफ साफ कि 26 अप्रैल से 3 मई तक आप सभी को करेक्शन करने का मौका मिलेगा। अगर आपका फॉर्म कुछ भी गलत रहता है, स्टेटस चेक करेंगे आप, कुछ भी गलत रहेगा तो आप 26 अप्रैल से 3 मई के बीच में करेक्शन कर पाओगे। वहीं अगर आप ओबीसी से, जनरल से और माइनॉरिटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मैंने पहले ही बता दिया कि 12 फरवरी से 15 फरवरी के बीच में ही आपको करेक्शन करने का मौका मिलेगा। फिलहाल आप लोग अपना स्टेटस भी जा करके चेक कर सकते हो, आपके स्टेटस में क्या दिखा रहा है। मैंने एक वीडियो भी बना दिया है उस पर कैसे चेक करना है, मेरे वीडियो पर जाना, आप लोग देखना, वहाँ पर मैंने बता रखा है किस तरीके से आप लोग अपना स्टेटस चेक कर सकते हो। उसमें आपका कॉलेज वालों ने आपका फॉर्म फॉरवर्ड किया है कि नहीं किया है, सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। तो वो वीडियो जा करके आप सभी लोग जरूर देखना। फिलहाल आप लोग ये भी पूछ रहे थे scholarship की जो डेट है वो इसके आगे बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, तो चांसेज बिल्कुल नहीं है बढ़ने के, तो ये चीज़ें आप सभी को पता होनी चाहिए। आज last date है, अगर नहीं किया है तो कर दीजिए। और हाँ, जितने भी स्टूडेंट चाहते हैं कि last date बढ़े, अगर बढ़ जाएगी तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा और बता भी दूंगा, इसलिए आप लोग टेलीग्राम भी मेरा ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कोई भी नोटिस आएगी तो वहाँ पर शेयर कर दूँ। फिलहाल चांसेस बिल्कुल नहीं है कि last date बढ़े, क्योंकि काफ़ी सारा टाइम आपको दिया गया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।